केजरी वाल अब भाशन देंगे एक चोड़ा सा ब्रेक ले रहे हैं और उसके बाद हम आचारा हम ब्रेक नहीं ले रहे हैं क्योंकि केजरी वाल अब मंच पर आ चुके हैं और हम चाहते हैं कि केजरी वाल अब क्या कहते हैं तीन अलग-अलग प्रदेशों के मुख्यमंत्री इस वक्त वहां उस मंच पर मौझूद है। कई पार्टियों के नेतागन जो स्टेज पे बैठे हुए हैं उन सब लोगों को भी मेरा हाँ जोड के नमश्कार सब को मेरा प्रणाम। नरेंद्र मोदी जी और अमित्शा जी की जोड़ी ने इस देश का बेड़ा गर्ख कर दिया। इस देश का कबाड़ा कर दिया। आज इस देश की जनता मोदी जी और अमित्शा जी की जोड़ी से बुरी तरह से परेशान हो चुकी है। आज देश का युवा परेशान है। आज इस देश का युवा दरदर की ठोकरे खा रहा है। उसके पास नौकरी नहीं है। मोदी जी ने धोखा देके जूट बोलके देश के युवां से वोट लिया था कि मैं तुम को इतने करोड नौकरियां दूँगा। आज नौकरियां देना तो दूर। मोदी जी की नोट बंदी की स्कीम की वज़े से सवा करोड नोकरियां देश के अंदर खतम हो गई हैं आज देश के किसान दरदर की ठोकरे खा रहे हैं भारतिय जंता पार्टी से देश के किसान बहुत गुस्सा हैं किसान आत्म हत्या कर रहे हैं किसानों की फसले बर्बाद होती है तो मोदी जी और अमिट शा उनको इंशुरेंस कमपनियों के हवाले कर देते है किसान की फसल बर्बाद होती है तो किसान को कहते है जाके इंशुरेंस कमपनी से पैसा ले लो और इंशुरेंस कमपनिया किसकी है मोधी जी के दोस्तों की हैं इंशुरेंस कमपनिया किसान जब इंशुरेंस कमपनी के पास जाता है उसको कोई पैसा नहीं मिलता आज किस इंशुरेंस कमपनिया हज़ारों हज़ारों करोड रुपए का मुनाफ़ कमा चुकी है और किसान को एक पैसे का मुआफ़ा नहीं मिलता आज इस देश की महिलाएं दुखियें बीजेपी की नेता महिलाओं को सोशल मीडिया पे गंदी गंदी गालियां देते हैं और मुझे शरम आती है केते हुए मेरे देश का प्रधान मंतरी उन गाली देने वालो को फॉलो करता है ट्विटर पे शरम आती है मुझे कहते हुए कि मेरे देश का प्रधान मंतरी ऐसे लोगों को ट्विटर पे फॉलो करता है जो लोग हमारे देश की महिलाओं को गालियां देते है आज इस देश के दलित दुखियें पूरे देश के दलितों के उपर अत्याचार हो रहा है जगे जगे दलितों को मॉब लिंचिंग में मारा जा रहा है आज इस देश के मुसल्मान दुखियें जिनके उपर जगे जगे अत्याचार किया जा रहा है दोस्तो पिछले सत्तर साल से जब से देश अजाद हुआ है इस देश को कमजोर करने के लिए धेर सारी ताकतों ने पूरी कोशिश की पिछले सत्तर साल में पाकिस्तान का सपना था कि किसी भी तरह इस देश के टुकड़े करो इस देश को बांटो 70 साल में जो पाकिस्तान नहीं कर पाया पांच साल के अंदर मोदी और अमिट शाने करके दिखा दिया दोस्तों पांच साल के अंदर मोदी और अमिट शाने इस देश के लोगों के अंदर जहर भर दिया हिंदु को मुसल्मान से लडा दिया मुसल्मान को क्रिष्टन से लडा दिया इसको उससे लडा दिया जो काम सत्र साल में पाकिस्तान नी कर पाया वो काम पान्साल के अंदर मोदी और हमिद शाने करके दिखा दिया दोस्ता इनकी जोड़ी इस देश को बर्बाद कर देगी मैं जितना सोचता हूँ उतना मेरा शरीर काँ पुठता है अगर ये दोनों दुबारा दो हजार उन्निस में आ गए अगर मौदी और हमिद शाह दुबारा दो हजार उन्निस में आ गए दोस्तो ये देश नहीं बचेगा ये इस देश को बर्बाद कर देंगे ये इस देश के टुकड़े टुकड़े कर देंगे आज लाखों लाखों की संख्या में आप लोग जो आएं दूर दूर तक हज्जारों लाखों लोग दिखाए दे रहे हैं वो एकी सपना लेके आएं किसी भी हालत में हमें मोदी और अमित्शा की जोड़ी को दिल्ली से उखाड़ के फेकना है दोस्तो अभी थोड़े दिन पहले अभी थोड़े दिन पहले अमित्शा ने एक रैली में बोला था कि अगर 2019 के अंदर भाजपा की सरकार बन गई तो 2050 तक भाजपा को कोई नहीं हरा सकता अमित्शा ने ऐसा क्यूं बोला था उन लोगों के इरादे बड़े खराब हैं उन लोगों के इरादे खतरनाके हैं अगर मोदी और अमित्शा की जोड़ी 2019 में दुबारा बन गई दोस्तों ये समविधान बदल देंगे इस देश में चुनाव बंद करा देंगे 1931 में हिटलर जर्मनी का चांसलर बना था जब हिटलर जर्मनी का चांसलर बना 1931 में कुछ महीनों के अंदर उसने देश का समविधान बदल दिया उसने चुनाव खतम कर दिये और जब तक हिटलर मरानी वो जर्मनी का चांसलर लहा जो हिटलर ने किया था मोदी और रमिध्शा की वही मनशाए वो इस देश का समविधान बदलना चाते है वो इस देश से लोकशाही खतम करना चाते है वो इस देश से जनतंत्र खतम करना चाहते हैं दोस्तों कुछ भी करो 2019 में इनकी जोड़ी को दुबारा सत्ता में मताने देना मुझे कई लोग पूछते हैं अगर मोधी नहीं तो प्रधान मंत्री कौन बनेगा मैं उनको कहना चाहता हूँ 2019 का चुनाव प्रधान मंत्री बनाने का चुनाव नहीं है 2019 का चुनाव मोधी और रमित्शा को भगाने का चुनाव है दोस्तों मैं अंतमे केवल एक ही बात कहना चाहता हूँ इस देश में जो सच्चा देश भगते जो इस देश के बारे में सोचता है जिसके मन में भारत के लिए जरासी भी भावना है एक ही बात ठान लो कुछ भी करो कुछ भी करना पड़े जितने लोग सामने बैठे उनको भी कह रहा हूँ और जितने लोग स्टेज पे बैठे उनको भी कह रहा हूँ कुछ भी करना पड़े 2019 में इनको भगाओ मोदी औरमित शाह को सच्चे देश भक्त की आज यही जरूरत है मैं ममता दीदी को बहुत बहुत पूरे देश की तरफ से शुक्रिया आदा करना चाहता हूँ मैं जब आज आया था बहुत बड़ी चिंता लेके आया था लेकिन आज इतना बार जन समू देखके और स्टेट पे बैठे वी इतनी पार्टियों के बड़े बड़े नेताओं को देखके आज मैं सकून के साथ वापस जा रहा हूँ कि मोदी और अमित शाह जाने वाले हैं देश के अच्छे दिन आने वाले हैं खबरें जो देश को रखे आगे